नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम itihas ke panne. आज itihas ke panne में हम काफ़ी पीछे जाएंगे, हम नेहरू जी की तरफ जाएंगे, हिंदुस्तान के पहले प्रधानमंत्री। नेहरू जी के बारे में कहा जाता है कि उनके ऊपर बातचीत कभी ख़त्म ही नहीं हो सकती है, उनके बारे में किताबें भी शायद ख़त्म नहीं हो सकती। उनके बारे में इतना डाइवर्स पर्सनालिटी और उनका काम इतना वाइड था कि उसको नए-नए तरीके से देखा जा सकता है। तो एक नई किताब आई है जवाहरलाल नेहरू पे, Nehru and the spirit of India. Manas Bhattacharjee ने इस किताब को लिखा है और वो हमारे साथ हैं। अ, मानस भाई, हमारे इस कार्यक्रम में आने के लिए बहुत धन्यवाद। अ, सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आपके इस किताब में आपका एक मिडिल नेम भी है, फ़िराक। ये एक तरह से मेरी समझ में एक तरह से जो नेहरूवियन ड्रीम है उसको शायद कहीं ना कहीं रिफ्लेक्ट करता है कि एक सेक्युलर किस्म का एक नाम अपने नाम के अंदर जो आपको पैदाइश में मिला इंसर्ट करने का, उसके बारे में जानना चाहूँगा, फिर नेहरू जी के बारे में बात करेंगे।
ज़रूर। शुक्रिया नीलांजन, और मुझे यहाँ पे अम, बहुत अच्छा लग रहा है आपसे अम, ये मुलाकात और बात करके, और आपने हमें इस प्रोग्राम पे बुलाया, तो मैं न्यूज़ क्लिक को और आपको दोनों को धन्यवाद कहना चाहूँगा।
जी।
तो आपने मेरा मिडिल नेम पे जो आपने सवाल किया, हाँ मतलब मैंने तो सोचा नहीं था, लेकिन शायद you know ये ज़रूर एक नेहरूवियन लिंक इसमें हमको मिल सकता है।
मिडिल नेम के ऊपर, हाँ जी।
एक, एक तो ये कि नेहरू के साथ एक उर्दू पोएट्स का और उर्दू पोइट्री का एक अच्छा एक पुराना काफ़ी गहरा संबंध थे उनके सम, समय में, और नेहरू खुद काफ़ी अच्छा उर्दू वो बोलते थे, और जोश मलीहाबादी के साथ जैसे नेहरू का बहुत ही बहुत ही अच्छा, बहुत ही एक अच्छा फ्रेंडशिप उनमें था, और उन, उनके बारे में बहुत लिखा जा चुका है इस फ्रेंडशिप के बारे में।
जी। हम्म। जी, जी। जी।
और फ़िराक नाम तो मैंने फ़िराक गोरखपुरी साहब से ही लिया।
जी।
आ, मैं एक दिन शाम को उनका गज़ल सुन रहा था तो मुझे लगा कि आ, ये नाम अच्छा है और शायद आ, मेरे नाम के बीच आ, ये एक अच्छा एडिशन होगा।
जी।
आ, और आ, फ़िराक गोरखपुरी भी एक किस्म से एक एक हिंदू परिवार से ही आते थे और वो भी हिंदू थे और ये तो उनका तखल्लुस है।
जी।
तो हर तरफ से आ, मुझे इंटरेस्टिंग लगा, लेकिन ये सब बातें मैंने शायद बाद में सोचा।
बाद में सोचे होंगे, उस समय तो
पहले में तो मैंने फ़िराक जो शब्द है जो और जो इसका मतलब है वो मुझे अच्छा लगा और मेरे को लगा कि मैं अपने नाम के साथ इसको जोड़ना चाहूँगा।
जी। आ, आपने अपने किताब में और जब आपसे चर्चा भी हो रही थी तो आपने एक चीज़ के बारे में बहुत स्पेसिफिकली आपने मेंशन किया, वो ये कि अपना खुद का परिवार का एक रेफ्यूजी स्टेटस, जो काफ़ी हद तक नेहरू को भी आपने जिस तरह से अप्रोच किया तो उसमें भी आपको आ, उसके रिफ्लेक्शंस देखने को हमको मिलते हैं कि जो रेफ्यूजी स्टेटस है वो एक तरह से आपके परिवार को मतलब किस तरह से उस स्टेटस की परछाई आती रही और शायद आज के दिन में भी आती है। ये समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि रिफ्यूजी शब्द आज के हिंदुस्तान में उसके अलग-अलग मायने हैं। एक रिफ्यूजी जो वेलकम है, एक रिफ्यूजी जो वेलकम नहीं है वो घुसपैठी है। तो और आप उनमें से हैं जो आज के रेजीम के हिसाब से रिफ्यूजी कहलाए जाएंगे क्योंकि आप हिंदू परिवार से हैं। आप ही के साथ हो सकता है कि जो आज का बांग्लादेश है वहाँ से जो लोग उठ के आए होंगे उनमें से कई ऐसे रहे होंगे उसी समय में जो हिंदू नहीं है, जो मुसलमान है, लेकिन वो घुसपैठी है, मतलब कहा जाता है या समझा जाता है या उनको सस्पिशन से देखा जाता है। तो इस स्टेटस का रेजोल्यूशन या फिर परछाई कैसे पड़ता रहा है और आपके कॉन्शियस पे आ, मतलब आपका जो सबकॉन्शियस है उस पर किस तरह से ये आर्टिकुलेशन इसका होता है?
हाँ, ये बहुत आ, मतलब कॉम्प्लेक्स इशू है इन द सेंस कि आ, मुझे अपने परिवार और मेरे पिताजी के जो और दोस्त और जानने वाले लोग लोग थे उनके थ्रू शायद जब हमारे घर पे या कहीं और डिस्कशंस हुआ करते थे तो इस इस तरह का एक फीलिंग आया कि जैसे आ, नेहरू काफ़ी हद तक मतलब जो देश का विभाजन हुआ उसके लिए नेहरू का काफ़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
जी। जी। उसके लिए रिस्पॉन्सिबल थे।
और नॉट ओनली दैट कि नेहरू ने कभी रिफ्यूजीज़ की मतलब परवाह नहीं किया, कदर नहीं की, या उस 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 तरह का एक छवि हमें सुनने को मिलता था उस वक्त, ऐसा आ, होता था।
आप जब बड़े हो रहे थे तो रेफ्यूजीज़ की जब बात हो रही है कि नेहरू ने रेफ्यूजीज़ के लिए कुछ करने की कोशिश नहीं थी, तो तब क्या
हाँ
सेग्रीगेट करके देखा जाता था कि हिंदू रिफ्यूजी के लिए कुछ नहीं किया, मुस्लिम रिफ्यूजी के लिए कुछ ज़्यादा किया, कि ऐसा कुछ था या या रिफ्यूजी तब तक एक सेक्युलर लेबल था जब आप बड़े हो रहे थे?
नहीं ऐसे हाँ नहीं ऐसा तो आ, नहीं सेक्युलर उस तरह से तो नहीं था लेकिन आ, बात यह है कि हमेशा हर चीज़ पे लोग शायद आ, अपने कम्युनल आइडेंटिटी को नहीं लाते थे जबकि वो एक तरह से सबकॉन्शियस या अनकॉन्शियस लेवल में वो है वो फीलिंग है लेकिन आ, आ, एक कभी किसी के बारे में कोई ब्लैंकेट जजमेंट अगर कोई दे रहा है तो उसमें फिर शायद कम्युनल आइडेंटिटी को एक बड़ी तरह से मतलब उसको फोकस में नहीं ला रहे हैं बट इसका मतलब ये नहीं कि वो इस तरह का सोचते नहीं थे।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब कि ऐसा वो ज़रूर सोचते होंगे कि नेहरू को शायद हिंदू रिफ्यूजीज से कोई पर्टिकुलर कोई लेना देना लगाव नहीं था, लेना देना नहीं नहीं था, ऐसा होता होगा।
लगाव देने था।
बट इसमें
क्योंकि Gandhi असैसिनेशन के बारे में भी तो यही कहा जाता था कि Gandhi जी आम आम पब्लिक का जो ओपिनियन है वो ये कि Gandhi जी की हत्या इसलिए हुई क्योंकि वो प्रो मुस्लिम थे।
हाँ मतलब नो नोआखाली राइट्स को भी नोआखाली राइट्स में जो Gandhi का जो कंट्रीब्यूशन है और और जो उनका जाना था वहाँ पे उस वो लेकर भी अलग अलग किस्म के आ, की नज़रिया है देखने का।
जो Gandhi जी की गए जहाँ पे हाँ। जी, बिल्कुल।
आ, तो नेहरू को लेके पर्टिकुलरली यही था कि उनको कोई तो मतलब वो जो एक रिफ्यूजी सेंटिमेंट है और जो रिफ्यूजी मतलब ये एज if दो, दो तरफा था ऐसे हमको फीलिंग होता था उनकी बात सुन के कि नेहरू को भी रिफ्यूजीज से ज़्यादा लगाव नहीं था तो रिफ्यूजीज को भी नेहरू से कोई ज़्यादा लगाव नहीं था।
हम्म। हम्म। उनसे नहीं था।
तो तो इस बात को हमने सुना लेकिन फिर हम नेहरू के बारे में स्कूल में भी पढ़ते थे।
हम्म। जी।
तो हमने लेकिन कुछ उस समय एटलीस्ट नेहरू को लेके मैंने एटलीस्ट कोई ऐसा फाइनल कंक्लूशन ड्रॉ नहीं किया था।
जी।
मुझे लगा था कि शायद मैं बड़े होकर और थोड़ा इस पे मैं जा मैं जानूं। लेकिन बाद में जब मैंने जैसे 88 में आई थिंक जब दूरदर्शन में बेनेगल का भारत एक खोज दिखाया गया, तब मैंने बहुत केयरफुली मैंने वो देखा, वो को और नेहरू को भी समझने की कोशिश की।
जी। नेहरू को समझने की कोशिश की।
और तो मेरा पिक्चर हमेशा से कुछ अलग ही था नेहरू को लेके। मेरा पिताजी का जो पिक्चर था, जो मुझे पता है कि वो खुद एक एक रिफ्यूजी स्टेटस से आ आ रहे थे और वो एक्सपीरियंस से आ रहे थे, तो ज़रूर उनके पास शायद मेरे से ज़्यादा जान जानकारी होगा। लेकिन फिर भी मैंने पिताजी की बात पूरी तरह से मतलब अपने जहन पे नहीं लिया। मैंने सोचा कि मुझे खुद इस इस बारे में पता करनी चाहिए। और शायद उसी वजह से जब मुझे अपना टॉपिक चूज़ करने को वो वो आया मेरा एमफिल एमफिल में जेएनयू में तो मैंने सोचा कि नेहरू पे मैं काम करना चाहूँगा और तब तक हम डिस्कवरी ऑफ इंडिया पढ़ भी चुके थे।
मौका जब आया एमफिल का। जी।
तो मुझे लगा कि आ, कुछ सवाल थे मेरे मन में जिससे मुझे लगा कि आ, कुछ नेहरू से भी बहस होनी चाहिए और कुछ पिताजी से भी बहस होनी चाहिए और कुछ अपना होने से भी बहस होनी चाहिए कि हम कौन हैं, क्यों हैं, कैसे हैं और ये ये सारी जो सवाल हैं क्योंकि मुझे लगता है कि इससे बेहतर कि लोग हमें बताएँ कि हम कौन हैं और क्यों हैं और क्या होना चाहिए, हमें खुद अपने आप इस बात का तय करना चाहिए, तलाश करनी चाहिए कि हम क्या हैं।
हम्म।
और और जो सवाल और जो तहकीकात नेहरू ने खुद अपनी किताबों में की कि वो खुद जानना चाहते थे कि वो कौन है, क्या है और कहाँ से आते हैं।
हम्म। हम्म।
मुझे लगा इससे ज़्यादा महत्वपूर्ण और खूब खूबसूरत बात किसी भी इंसान में हो नहीं सकती जो ये सवाल का जवाब खुद ना ढूँढने की कोशिश करे।
जी।
तो मैं इसीलिए मेरी पिताजी की कही हुई बात या किसी और की कही हुई बात पे मैं पूरी तरह से सहमत इसलिए नहीं था क्योंकि मुझे लगा कि मुझे खुद इस बात का तय करना चाहिए।
खुद समझ समझना चाहिए। और अब आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी बात। आज के दौर में स्वतंत्र मीडिया पर तलवार लटक रही है। खबरों को मानो दबाने की कोशिश लगातार हो रही है। ऐसे में स्वतंत्र पत्रकारिता के माध्यमों को बचाना बहुत ज़रूरी है। न्यूज़ क्लिक में हम खबर लाते हैं अलग-अलग सेक्टर्स की, मजदूर बहनों और भाइयों की, किसानों की, आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की। शायद ही मजदूर वर्ग के किसी को छोड़ा जाता होगा। हम ना केवल राजनीति पर बल्कि विज्ञान, कृषि एवं टेक्नोलॉजी की खबरों को भी उजागर करने की कोशिश करते हैं। ऐसे में हमें यानी न्यूज़ क्लिक को आपके समर्थन की बहुत ज़रूरत है। हमारी स्वतंत्र पत्रकारिता को समर्थन दें, हमें सब्सक्राइब करें, नीचे दिए गए लिंक पर जाएँ और हमें अपना समर्थन दें। ये लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मौजूद है। और अब कार्यक्रम का शेष भाग। नेहरू पे आपने काफ़ी काम किया, एमफिल में भी काम किया। मैं मानूँगा कि मतलब एक तरह से जो एमफिल का काम था उसी को शायद आगे बढ़ा के और फर्दर डेवलप करके, क्योंकि वक्त के साथ हर इंसान का अपना इंटेलेक्चुअल ग्रोथ भी होता है, तो फाइनली जाके आपकी ये किताब के तौर पे उभर के आती है। जो सबसे बड़े जो दो मुद्दे हैं जो आज के भारत में नेहरू के कॉन्टेक्स्ट में आते हैं, वो दो शब्द हैं, Secularism और Citizenship.
ये इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये पिछले तीन चार साल में जो सबसे एक जो अहम मुद्दा जो एक तरह से 2019 के चुनाव के बाद से जो हिंदुस्तान को बांटता है दो अलग अलग खेमों में, वो है सीएए के ऊपर जो जो, जो लोग उसको सपोर्ट करते हैं, जो लोग उसके खिलाफ हैं। तो वो एक तरह से एक इंस्ट्रूमेंट बन गई of dividing India and Indians कि pro C A and anti C A उसके ऊपर अलग राजनीति भी है जिसके बारे में हम सब जानते हैं। तो नेहरू के Secularism के आइडिया को और Citizenship का आइडिया को आप कैसे समझा सकते हैं? क्या था उनका सब?
हाँ, और इस सवाल पे एक्चुअली मैं आपके पिछले सवाल को भी थोड़ा सा जोड़ दूंगा जो मैं उस पर बोल नहीं पाया कि ये जो धर्म के नाम पे जो अलग अलग सिटीजन्स को कैसे देखा जाता है और मैंने इसको कैसे एक्सपीरियंस किया और आज कैसे इस चीज़ को मैं देखता हूँ।
जी। जी।
तो बट नेहरू से शुरू करते हुए कि, कि नेहरू की जो सबसे अच्छी बात मुझे लगा जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डिबेट्स में जो उभर के जो आता है वो कि नेहरू ने जो सबसे इम्पोर्टेंट जो जेस्चर दिखाया वो ये था कि आ, वो लोग जो अपने आप को हिंदुस्तानी मानते हैं, हिंदुस्तान में रहना चाहते हैं, आ, वो हिंदुस्तान के सिटीजन्स हैं, वो नागरिक हैं।
हम्म। हम्म। जी। जी।
तो मतलब एक तरह से इस बात का सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट ये एस्पेक्ट है कि before citizenship is a state law, you know, becomes a question of legality.
hmm. Hmm.
Legality से पहले नेहरू बोल रहे हैं कि इंसान खुद, लोग खुद अपना तय कर सकते हैं कि वो यहाँ के नागरिक है कि नहीं।
तय करता है कि वो जी।
तो ये तय करने का जो राइट है ये नेहरू पहले लोगों को खुद देते हैं, स्टेट बाद में। तो ये जेस्चर और मुझे बहुत ही इम्पोर्टेंट।
तो क्या आपको लगता है कि क्योंकि ये जो पोजीशन ली कि लोग तय करें कि वो Citizenship कहाँ का लेना चाहते हैं, ये हो रहा है पार्टीशन के इमीडिएट बैकड्रॉप पे, तो एक तरह से लोगों ने तय किया कि खासतौर से मुसलमानों ने तय किया कि वो हिंदुस्तान के नागरिक होना चाहते हैं या पाकिस्तान के नागरिक होना चाहते हैं। उसके बाद इंडियन स्टेट की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती, जितना मैं समझ पाया हूँ नेहरू के हिसाब से, कि एक बार किसी व्यक्ति ने तय कर लिया कि मैं हिंदुस्तान का ही नागरिक बन के रहूंगा, मैं पाकिस्तान का नागरिक नहीं बनूंगा, तो स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि उसको नागरिक बनाना।
हमने अगर आप उस पीरियड का इतिहास देखें, बहुत ऐसे लोग थे जो पाकिस्तान चले गए थे और उसके बाद फिर लौट के आए थे, तो उनको Citizenship कन्फर करने के समय में ये एक विवाद उठा था, खासतौर से जो हिंदू महासभा और जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, जनसंघ भी उस समय एक्टिव हो गई थी, श्यामा प्रसाद मुखर्जी, जिन्होंने ये जो लौट के आ रहे थे इनके Citizenship ग्रांटिंग को लेके काफ़ी विवाद उठाया उठाया गया था।
वापस आए। हम्म। सवाल। हाँ और इसी बात पे इंटरेस्ट इंटरेस्टिंग बात यह है कि नेहरू ने खासकर इन्हीं लोगों को एग्जाम्पल बनाया टू शो के पाकिस्तान का जो आइडिया है कि धर्म पे के नाम पे नेशन एक बन बन सकता है, बनना चाहिए, उस आइडिया को ही खारिज करता है इस बात को कि वहाँ के मुसलमान मतलब यहाँ से जो मुसलमान गए फिर वो जो वापस आए, वो नेहरू के लिए सबसे बड़ा प्रूफ था of the failure of the idea of Pakistan.
जी। बन सकता है। हम्म। हम्म। कि कि Pakistan Pakistan का जो बेसिस है वो गलत है।
बिल्कुल।
जी।
और और ये नेहरू के लिए एक बहुत बहुत इम्पोर्टेंट बात था कि मतलब कि ये बहुत आ, आ, साफ मतलब इससे ज़्यादा कोई भी पॉइंट साफ नहीं कर सकता कि पाकिस्तान का आइडिया जिस पे मतलब ग्राउंडेड है वो ग्राउंड फॉल्स ग्राउंड ग्राउंड है।
जी।
तो इसीलिए वो खासकर उन लोगों को उतना ही प्यार से और आ, वो एक्सेप्ट करने की बात करते थे जो जो कि किसी और लोग जो हिंदुस्तान में है उनके विज़ you know वो सेम ही था उनका रवैया।
जी।
तो ये तो रही नेहरू की जेस्चर।
जी।
मैंने जैसे लेकिन मैं जब सेवेंटीज़ में असम में बड़ा हो रहा था तो हमें पता चला कि जब हमें फॉरेनर्स कहा गया तब तो कोई हिंदू या मुस्लिम आइडेंटिटी पे कोई डिवीज़न नहीं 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 था।
जी। जी। इस तरह से लकीर नहीं खींची जाती थी।
उन्होंने तो बहुत ही आ, सीधी तरीके से दोनों को एक ही साथ फॉरेनर्स माना।
जी।
और वो एक इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट है पर्टिकुलरली असम का जो आज भी बरकरार है और उनको शायद कुछ लोग समझ नहीं पाते जो समझते हैं कि इसमें एक कम्युनल बंटवारा होनी चाहिए हमारी समझ में कि कि कौन हमारा रिफ्यूजी है और कौन नहीं है।
आज भी। हम्म।
वो आसाम का केस से काफ़ी परटर्ब्ड हो जाते हैं क्योंकि वहाँ पे एक ही तरह से देखा जा रहा है इस केस को। तो इसीलिए मुझे लगता है कि इसका जो एक कम्युनलाइजेशन है और जो कम्युनल डिस्कोर्स है रिफ्यूजी Citizenship डिबेट और इस इशू का तो उसको लेकर तो हमें आ, समझने की ज़रूरत है और आर आर आर्ग्यू करने की ज़रूरत है। लेकिन मुझे लगता है कि इसका जो ये कॉम्प्लेक्सिटी है जो पर्टिकुलरली असम से उभर के आता है वो हमें शायद इस बात को और गहराई से देखने की ज़रूरत
हम्म।
है।
महसूस करवाते हैं क्योंकि यहाँ पे एक्चुअली हमें शायद ये जो ethnic idea of the nation है, ऑफ आइडेंटिटी है, इस बात को भी मुझे लगता है उतना ही सीरियस तरह से एक क्रिटिक उसका एक उभर के आनी चाहिए कि ये जो एक आ, आ, एक एथनिसाइजेशन है of of even community, of nation, of self identity, उस चीज़ को शायद हमें थोड़ा सीरियसली देख देखना पड़ेगा क्योंकि आ, कभी हमें ये देखने को मिलते हैं कुछ लो, लोगों की सोच में लेखन में कि वो इंडाइजेनाइटी वर्सेस रिफ्यूजी का आर्गुमेंट कभी कभी उभर के आता है कि कुछ इंडाइजेनस है और ये कुछ रिफ्यूजीज है।
हम्म। हम्म। hmm. हम्म। हम्म।
तो इंडाइजेनस वो है जो कि नेचुरल हकदार है एक एक जगह एक जगह का और वो बिलोंग करते हैं, रिफ्यूजीज है कि बाहर बाहर से है।
कुछ पाने का, कुछ हक होने का।
तो ये मुझे लगता है कि ये जो एक डिस्टिंक्शन है जो कि एक्चुअली अपने आप को एक कॉलोनियल history के साथ बेस करके ये किया जाता है और ये टर्म्स भी एक्चुअली काफ़ी कॉलोनियल ही है।
हम्म। कॉलोनियल।
तो इस डिबेट में भी मुझे लगता है कि थोड़ा हमें जाने की ज़रूरत है, particularly to you know question and critique this idea of the ethnic identity of the self and the nation, you know, क्योंकि उसमें नेहरू पर्टिकुलरली खासकर से खासकर एक अच्छा एग्जाम्पल है क्योंकि नेहरू ने अपना एथनिक आइडेंटिटी को बिल्कुल नकारा।
जी। जी।
वो खुद ओपनली कहते थे कि मैं थोड़ा यहाँ का हूँ, थोड़ा वहाँ का हूँ, मैं कहाँ का हूँ मुझे खुद खुद नहीं खुद नहीं पता।
मैं बिल्कुल मिक्स्ड हूँ। जी।
I am a queer mixture of the east and the west.
Right.
तो उन्होंने जो ये एक्सक्लूशन और इंक्लूशन का जो एक बाइनरी है, एक डिलेमा है, इसको उन्होंने पूरा नकार दिया था। और जो क्योंकि ये एक्सक्लूशन इंक्लूशन का जो क्वेश्चन है ये हम अपना आइडेंटिटी और उसका डेफिनेशन से जो जोड़ते हैं और उसी को हम बड़ा करके फिर रिफ्यूजी Citizenship डिबेट में हम उसको डाल देते हैं।
जी। बिल्कुल।
तो मुझे लगता है कि उसका जड़ पे जाना ज़रूरी है और ये सवाल करना चाहिए कि हम क्या सिर्फ अपने एथनिक आइडेंटिटी है या हम कुछ और भी हैं।
हम कुछ और भी हो सकते हैं।
तो हम मतलब क्योंकि हम अगर मॉडर्न टाइम्स में, मॉडर्न सोसाइटी में, मॉडर्न सोच का एक हिस्सा है तो फिर हम क्या हैं मतलब। तो वो सवाल तो मुझे लगता है फिर से वो एक्चुअली बहुत पॉलिटिकल सवाल है और आज के दिन में तो मुझे लगता है कि हम कौन हैं और कहाँ से आ रहे हैं, ये ये सवाल से ज़्यादा पॉलिटिकल सवाल तो आज कुछ है ही नहीं मतलब। तो मुझे लगता है कि ये सवाल से भी हम एक्चुअली ये रिफ्यूजी सिटीजन क्वेश्चन को जोड़ सकते हैं क्योंकि ये इसका जो कम्युनलाइजेशन है इसके पीछे भी एक strong ethnic understanding of self identity है जिसको मुझे लगता है हमको बहुत क्रिटिकली देखने की ज़रूरत है।
जी।
आपने अपनी किताब में एक और बहुत यूनिक तरीके से नेहरू को देखा है। आपने नेहरू को एक बतौर इतिहासकार देखा है। नेहरू के बहुत कुछ लिखा है उन्होंने। आपने मतलब एसेंशियली उनको बोला कि डिस्कवरी ऑफ इंडिया और मेरे ख्याल से जो उनकी जो ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड history जो उसके पहले लगभग एक दशक पहले लिखते हैं। चूँकि आपका पढ़ते हुए आपने जिस तरह से उनके जो history का जो परसेप्शन है उसको जब आप एनालाइज कर रहे हैं, जब उसके बारे में आप लिख रहे हैं, तो मेरे दिमाग में एक तो आया कि जानने की कि आप नेहरू एज हिस्टोरियन को किस तरह से आप देखते हैं। दूसरा ये कि चूंकि एक तरफ नेहरू का इतिहास और एक तरफ सावरकर का इतिहास, ये बिल्कुल दो डाइवर्जेंट इतिहास हैं। और सिर्फ इतिहास ही नहीं, वो इतिहास से शुरू होती है और हर चीज़ जगह पे जाके डाइवर्जेंस होता रहता है। और आज के हिंदुस्तान में भी अगर सबसे ज़्यादा डाइवर्जेंस है तो वो लोग जो नेहरू के इतिहास को मानते हैं या उसके प्रिंसिपल्स को मानते हैं, और दूसरे जो सावरकर के history के जो फाउंडिंग प्रिंसिपल्स है उसको मानते हैं। तो इसके बारे में ज़रा मुझे बताएंगे कि नेहरू एज इतिहासकार किस तरह का इतिहास की तरफ वो मतलब देख रहे थे, वो मतलब हिंदुस्तान का इतिहास को कैसे देख रहे थे?
तो मैं एक्चुअली उसी बात से शुरू कर सकता हूँ जो अभी हमने ख़त्म की पिछला सवाल आपका, कि नेहरू का जो नज़रिया था वो अपने आप को ये इंक्लूशन और एक्सक्लूशन का बाइनरी से बाहर निकाल के, तो उन्होंने एक्चुअली इंडियन history को भी उस प्रिज्म से उन्होंने देखा।
जी बिल्कुल। से बाहर निकाल के। जी।
और उन्होंने इंडियन history में जो सबसे एक्साइटिंग चीज़ पाया वो मेरे ख्याल से, जिसको मैंने अपनी किताब में एनकाउंटर कहा कि it is through the encounter of cultures that you have the idea of culture in this country.
राइट,
तो उन्होंने हिंदू, इस्लामिक या कोई या बौद्ध या या कोई और रिलीजियस कल्चर को सिर्फ उस रिलीजन के प्रिज्म से नहीं देखा, उन्होंने इस प्रिज्म से देखा कि कैसे ये हर धर्म के साथ जो उनका जो कल्चर है वो कल्चर दूसरे कल्चर्स के साथ एक एनकाउंटर के बाद ही वो उसका एक इंडिविजुअलिटी इवॉल्व हुआ। So in a very paradoxical sense हमारा इंडिविजुअलिटी हमारा एनकाउंटर्स से बना, ना कि हमारा कोई एक प्योर कुछ history है जो कि सबसे एकदम अलग और किसी के साथ कोई आ, लेना देना नहीं, उस उस तरह से हमारा इंडिविजुअलिटी नहीं बना।
हम्म, लेना देना नहीं है। जी जी।
हमारा इंडिविजुअलिटी एक्चुअली सिंथेटिक है और इस सिंथेसिस के प्रोडक्ट हैं हम। और उसी चीज़ को नेहरू ने बहुत बारीक तरी, तरीके से अपने हिस्ट, जो हिस्टोरिकल जो आ, उन, उन्होंने जो आ, एक प्रोब किया इंडिया का, उस वहाँ से उभर के आता है।
जी।
दूसरा भी जैसे उन्होंने एक चीज़ जो इतिहासकारों ने बाद में माना कि Nehru in a way was India's probably you know first important modern historian because he predates in fact our most famous names in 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 history writing.
hmm. history.
और उस उसमें एक बहुत बड़ा इंटेलेक्चुअल जो नेहरू का uh, जो कंट्रीब्यूशन है वो है कि उन्होंने जो कॉलोनियल पीरियडाइजेशन है for instance India divided into ancient medieval and modern उस पीरियडाइजेशन को उन्होंने डिस्कवरी ऑफ इंडिया में ही तोड़ दिया।
ji. जी।
वो पूरा अलग उन्होंने एक अलग ही पर्सपेक्टिव से इंडिया का हिस्टोरिकल टाइम को देखा। तो ये सारे कुछ बहुत इंटरेस्टिंग मूव्स है जो नेहरू ने हमारे history राइटिंग में, हमारा हिस्टोरिकल अंडरस्टैंडिंग में वो करते हैं।
हम्म।
और उसके साथ आपने जोड़ा सवाल Secularism का या और के हाँ
नहीं, मैं बात कर रहा था कि एक तरफ तो नेहरू का इतिहास है और दूसरी तरफ से जो वो इतिहास का जो कॉन्सेप्ट है जो सावरकर ने पेश किया।
राइट हाँ साव, सावरकर। सो उसमें एक्चुअली यहाँ पे वो एक बात क्लियर होता है कि आ, सावरकर के जो किताबें हैं उनका जो टाइट जो टाइटल्स ही हैं उनसे ये क्लियर है कि सावरकर अपने आप को एक जो अपना उनका जो एक कम्युनल आइडेंटिटी है हाँ मतलब वो उसी कम्युनिटी का एक प्रवक्ता के जैसे उन्होंने history को देखा और उन्होंने मतलब इसी से अपना इंक्लूजन और एक्सक्लूजन भी तय किया कि कौन आ, कौन आ, मतलब बिलोंग करता है और कौन कौन नहीं करता है।
जी। हम्म। उससे बाहर नहीं निकल पाए। और कौन नहीं करता है।
तो एक तरह से वही एक्चुअली फंडामेंटल प्रॉब्लम है कि उस बाइनरी को अगर हम एक्चुअली एक्सेप्ट करते हैं तब हम उस कम्युनल ट्रैप में पड़ते हैं जो कि पहले भी था आज भी है कि हम फिर कौन इंसाइडर है और कौन आउटसाइडर है उसी को हम एक एथनिक एथनो रिलीजियस तरीके से हम तय करने की कोशिश करें, ना कि जो नेहरू कर रहा है कि वो इस चीज़ से एक्चुअली ऊपर उठ के नहीं, उस चीज़ के एक्चुअली अंदर जाके उसको और भी कॉम्प्लेक्स तरीके से खोल के हमें दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि एक्चुअली हमारा एथनिक आइडेंटिटी प्योर नहीं है, एक्सक्लूसिव नहीं है और और ये पूरा हमारा जो वाइडर जो जियो कल्चरल या जो भी आप कहें उस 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 पूरे जगह का आइडेंटिटी वैसा है।
जी। हम्म। जी। जी।
तो हमारा history भी हमको उसी नज़र से देखनी चाहिए और हमारा politics भी वहीं से उभर के आने चाहिए।
उसी मतलब उतना ही सिंथेसिस होना चाहिए।
बिल्कुल।
मानस भट्टाचार्य जी, हम आप कार्यक्रम के शुरू में ही आ, हमारे श्रोताओं को बताए थे कि नेहरू पे बातचीत तो घंटे मतलब बहुत लंबे समय तक हो सकती है, लेकिन हमने आपसे काफ़ी कुछ बात किया इस बीच में और आपको एक बार इस बहुत ही बेहतरीन किताब के लिए एक बार और मैं आपको बधाई देता हूँ, कॉन्ग्रेचुलेट करता हूँ और हमारे कार्यक्रम में आने के लिए बहुत धन्यवाद।
शुक्रिया शुक्रिया
वक्त और होता तो नेहरू और आपके किताब के ऊपर और बहुत चर्चा करते। धन्यवाद।
शुक्रिया।
नेहरू सिर्फ हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री नहीं थे, वो ना ही सिर्फ स्वतंत्र सेनानी थे। नेहरू एक इंटेलेक्चुअल जायंट थे और जैसे हम अभी चर्चा में पत, पता चला कि वो एक बहुत शायद हिंदुस्तान के पहले मॉडर्न प्रोग्रेसिव हिस्टोरियन भी थे। तो नेहरू के अलग-अलग आयाम को, अलग-अलग डायमेंशंस को समझना बहुत ज़रूरी है। उम्मीद करते हैं कि आज के इस कार्यक्रम में थोड़ा बहुत आपको मदद मिली होगी नेहरू के टोटल विजन को समझने की। धन्यवाद।